Hello dear student, welcome to my channel. Dear student, इस वीडियो में देखते हैं carbon and it's compounds के very short type answer question जो क्लास टेंथ के लिए है। जो भी एनुअल एग्ज़ाम देने वाले हैं, बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं, उनके लिए बेसिकली यह वीडियो बेनिफिशियल होगा। और इस वीडियो में देखेंगे कि प्रीवियस ईयर्स में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन को लिया गया है जो कि आने वाले एग्जाम में आपको पूछे जाएंगे। ठीक है, तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है। कहता है कि give the names of the functional group. आपका ये जो कंपाउंड दिया हुआ है सी एच ओ, इसका नाम बताना है कौन सा फंक्शनल ग्रुप का है सी एच ओ। तो देखिए पढ़े होंगे कि सी एच ओ जो होता है वो आपका अल्डिहाइड ग्रुप का होता है, तो हम इसमें क्या बोल देंगे, अल्डिहाइड ग्रुप। ठीक है, या अल्डिहाइडिक ग्रुप भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो इसका ये हो गया। उसी तरह देखिए सी डबल ओ है, तो C double O, sorry C double O नहीं है, सी डबल बॉन्ड ओ है, और दो आपका क्या है, फ्री वैलेंसी है, दो साइड से आपको अल्काइल ग्रुप जुड़ता है। तो जब इस तरह का रहेगा सी ओ और दो साइड से, तो ये होता है कीटोनिक ग्रुप, कीटोन ग्रुप। ठीक है, तो ये सेकंड नंबर का आंसर कीटोन हो जाएगा, जो दिल्ली 2007 में पूछा है। चलिए सेकंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Give the names of the following functional group. फिर से वही क्वेश्चन पूछा गया है, फिर से 2007 में ही। ओ एच दिया रहेगा तो अल्कोहल हो गया, सी डब्ल्यू एच रहेगा तो कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप लिखेंगे। ठीक है, three number question, name the product other than water formed burning ethanol in the air. जब इथेनॉल को बर्न करते थे, ठीक है, तो क्या मिलता था? इथेनॉल हो गया आपका C two H five O H. जब बर्न करते थे तो आपको मिलता, देखिए कहता है कि name the product other than water के अलावा क्या मिलता था, C O two carbon dioxide plus H two O और साथ में हीट प्लस लाइट मिलता था। ठीक है, तो इसका सही आंसर लिखना है carbon डाइऑक्साइड अदर प्रोडक्ट में। ठीक है, उसके बाद है कि फिर एक देखिए 2006 सी में पूछा है कि name the functional group present in propanone acetone, मतलब वन लगा हुआ है मतलब कीटोन हो गया, कीटोन लिख देना है फंक्शनल ग्रुप का नेम खाली लिखना है कीटोन। ठीक है, फिर उसके बाद पांचवा number question, name the organic compounds which can be produce by fermentation of sugar is a constitute of beer. तो नेम द ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो क्या करता है फर्मेंटेशन ऑफ शुगर में produce by fermentation of sugar, sugar के फर्मेंटेशन से बनता है। तो ये पढ़े होंगे आप, इथेनॉल या इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल, ठीक है, जो बियर का कंस्टिट्यूट है, बियर का कंस्टिट्यूट है, पार्ट्स है, ठीक है। उसके बाद है सिक्स नंबर क्वेश्चन कि write the formule-, formulation for the functional groups of alcohols and carboxylic acid. Write the formulation of the functional group of the alcohols and carboxylic acid. तो इसका बोलना फंक्शनल ग्रुप अल्कोहल का ओ एच होता है और कार्बोक्सिलिक का सी डब्ल्यू एच, ठीक है। ये भी क्वेश्चन दिल्ली 2004 में पूछा है। फिर write the, write the first number name and formula of the functional group present in the compound C H three C W H. Simple है, तो एक आपका पहला नाम लिखना है, तो एक कार्बोक्सिलिक हो जाएगा, इसमें फंक्शनल ग्रुप कौन हो जाएगा, सी डब्ल्यू एच, ठीक है, ए। ये भी दिल्ली 2004 में पूछा है। सारे इसमें वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है, वो इम्पोर्टेंट्स है। Next question, name the main product formed when ethanol is oxidise by alkaline solution of KMnO4 दे। तो जब आप पढ़े हैं कि जब अल्कोहल को मीन्स इथेनॉल को ऑक्सीडाइज करते हैं तो क्या मिलता था, कार्बोक्सिलिक एसिड, तो इथेनॉइक एसिड मिलेगा। तो इसका सही आंसर देखिए ये आपका इथेनॉइक एसिड हो जाएगा। कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन, देखिए C H three C H two O H और सोडियम, सोडियम से रिएक्शन करेंगे, ठीक है, इथाइल अल्कोहल को, तो सोडियम इथोक्साइड बन जाएगा। देखिए इस रिएक्शन को ध्यान से देखिएगा, पढ़ेंगे तो सोडियम क्या करेगा, हाइड्रोजन को रिमूव कर देगा और बनाएगा सोडियम इथोक्साइड और प्लस में हाइड्रोजन। देखिए ये भी पूछा है क्वेश्चन 2004 में। टेन नंबर क्वेश्चन क्या है कि name the organic compounds classes associated with the following functional group. देखिए फिर यह फॉरन 2004 में पूछा है, ठीक है, आउट ऑफ दिल्ली, तो ये भी पढ़े ही है। एक बार क्वेश्चन मैंने पहले भी एक क्वेश्चन आ चुका है। तो सी एच ओ अल्डिहाइड होता है, ओ एच अल्कोहल होती है। चलिए उसके बाद आपका क्वेश्चन पूछ सकता है कि what is a denatured alcohol, denatured alcohol, तो डी नेचर्ड एल्कोहल क्या होता है वो देखिए डी नेचर्ड एल्कोहल में यही होता है कि अल्कोहल, अल्कोहल को लिखा हुआ alcohol which has been made unfit for drinking, Either mixing a small amount of methanol, means जब हम अल्कोहल बेसिकली इथाइल अल्कोहल में मेथेनॉल जोड़ देंगे, मेथेनॉल जोड़ देंगे या कुछ डाई जोड़ देंगे तो इसी को डीनेचर्ड अल्कोहल कहते हैं। मतलब डीनेचर्ड मतलब बिना पीने लायक, ठीक है, जो पॉइजनस होता है। मीन्स इथाइल अल्कोहल या अल्कोहल में कुछ अमाउंट ऑफ मेथनॉल मिला देंगे या डाई मिला देंगे तो बन जाएगा डीनेचर्ड अल्कोहल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं twelve number, which gas will evolved if sodium bicarbonate is added to solution of tartaric acid. तो पढ़ेंगे कि जब एसिड को, है ना, इसमें एसिड को जब सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन करते हैं तो इसमें आपको सी ओ टू गैस निकलता है, ठीक है, सी ओ टू गैस निकलेगा, ठीक है। तो इसका हमको गैस के लिए पूछ रहा है तो ये आपका carbon डाइऑक्साइड गैस पूछ बताएँगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उसमें वाटर भी निकलता है और सोडियम, सोडियम के एसीटेट लिख लेंगे, ठीक है। थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या है, what happens when soap solution is a test tube is a shaken with soft water hard water. करें कि what happens when soap solution is a test tube, tube is a shaken. Soap solution को in, in a test tube shaken, shaken मैंने अगर उसको हिलाएँगे टेस्ट ट्यूब में तो क्या होगा, ठीक है। सॉफ्ट वाटर के साथ क्या होगा, हार्ड वाटर के साथ होगा। तो सॉफ्ट वाटर के साथ सॉफ्ट जो होगा वो क्या फॉर्म जनरेट करेगा, तो we obtain lot of foam, क्या करेंगे, लॉट ऑफ फॉर्म बोलेंगे विथ सॉफ्ट वाटर, और curdy precipitate scum with hard water, scum, scum formation करेगा हार्ड वाटर के साथ, ठीक है। तो इसका इस तरह आंसर था, cbse पेपर 2022 में पूछा गया। उसके बाद है दोस्तों कि what is observed when bromine water is added to ethene. जब हम इथिन मीन्स अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में ब्रोमीन वाटर का ऐड करते हैं तो वो क्या करता है, कलर ऑफ ब्रोमीन जो होता है वो डिस्चार्ज होता है। जो कलर ऑफ ब्रोमीन जो ब्लू कलर में होती है वो डिस्चार्ज हो जाती है, कलरलेस हो जाती है। जब अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कोई भी एल्किन में लेंगे, एल्किन या अल्काइन में, जिसको हम ब्रोमीन टेस्ट करते हैं, टेस्ट करने के लिए भी देखते हैं कि यह अनसेचुरेटेड है कि नहीं।
फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है आपका कि which two of the following compounds could belong to the same homologous series. तो होमोलोगस सीरीज पढ़े हो कि एक, एक फैमिली का सारे मेंबर्स जो होते हैं जिसके बीच में सी एच टू का डिफरेंस होती है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले सेम फंक्शनल ग्रुप वाला कौन सा कंपाउंड इसमें दिए हुए हैं, तो C two H six O two है और देखिए यहाँ पे C two H six O है। तो यहाँ पे ये देख रहे हैं ये दोनों सेम फैमिली के नज़र आ रहे हैं, ठीक है। कैसे ये जो हो रहा है आपको अल्कोहल फैमिली से दिखाई दे रहा है कि C two H six O को आप लिख सकते हैं C two H five O H और इसको लिख सकते हैं C H three O H, ठीक है। तो देखिए ये आपका होमोलोगस सीरीज बना रहे हैं क्योंकि इसके दोनों के बीच में देखिए एक carbon और टू हाइड्रोजन का भी डिफरेंस है और सेम फंक्शनल ग्रुप के सेम फंक्शनल ग्रुप इसमें अटैच है, ठीक है। तो इसमें से कह रहा है कि which two of the following, तो ये आपका हो गया A C two H six O and C H four. ये आपका फॉर्मूला किसे सी एच टू से बिलोंग कर रहा है और साथ में यह अल्कोहल ग्रुप का भी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन जो है, write the names of two alkenes, one having three carbon atoms and other have four carbon atoms. किसका लिखना है, write the names of two alkenes का नाम लिखना है जिसमें तीन carbon होता है और एक चार carbon वाला। तो तीन carbon वाला क्या हो जाएगा, एल्किल्स में डबल बॉन्ड होती है, ध्यान देना है, तो हो जाएगा आपका प्रोपिल और ब्यूटिल। आपको write the write the names लिखना है टू एल्किल्स का, तो एक लिखना है प्रोपिल, दूसरा ब्यूटिल, ठीक है। चलिए seventeen number question experimental based question है कि a test tube contains a brown liquid on it, और टेस्ट ट्यूब कंटेन्स पहले ब्राउन लिक्विड है in it, the colour of the liquid remains the same when methane is passed through it, but it disappear when ethene is passed. Suggest the name of the substance giving brown color to the liquid. तो देखिए यहाँ पे सिंपल बता रहे कि आपको जब हम ब्रोमिल टेस्ट लेते हैं तो बेसिकली ब्रोमिल टेस्ट में क्या होता है, यहाँ पे बता रहा है कि suggest the name of the substance giving brown colour to liquid, call दे रहा है, ये आपका इसका आंसर ब्रोमिल हो जाएगा, ठीक है। ब्रोमिल जो होती है आपको यहाँ पर ऐड क्या किया जा रहा है, देखिए ऐड किया जा रहा है यहाँ पे मीथेन, मीथेन मतलब अल्केन जिसको हम सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन डालेंगे तो उसमें क्या होता है, through it but it disappear well ethane, मतलब कि उसमें कोई उसका जो ब्राउन कलर है वो गायब नहीं हो रहा है। मीन्स इसमें मान लेते हैं ये ब्रोमिल वाटर जो है, ब्रोमिल वाटर है, तो ब्रोमिल वाटर जब रहेगा तो जब आप इथेन अल्केल ग्रुप का कोई भी मेंबर्स को डालेंगे तो यहाँ पे आपको क्या डाला जा रहा है, यहाँ पर मीथेन जो अल्किल ग्रुप का है तो उसमें आपको वो डिसअपियर नहीं होगा, ठीक है। लेकिन जो ही अगर इथिन डाल देंगे, इथिन मतलब अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन डाल देंगे तो उसकी जो कलर है वो डिसअपियर हो जाएगा, मतलब डिसकलर हो जाएगा। पहले कौन सा कलर में था, ब्राउन लिक्विड में, ठीक, ब्राउन कलर में। सॉरी, इसके पहले क्वेश्चन एक जो था उसको ध्यान दीजिएगा, मैंने ग्रीन बोल दिया था, ब्राउन कलर बोलिएगा, ठीक है। तो इस तरह का देख सकते हैं, मतलब ब्रोमीन वाटर में अगर हम एल्किल डालेंगे तो कोई डिसअपियर, कोई कलर गायब नहीं होगा, लेकिन इथिल डाल देंगे मतलब अल्किल ग्रुप डाल देंगे, मतलब अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन डाल देंगे तो डिसअपियर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ब्रोमीन इसका राइट आंसर हो गया। उसके बाद है एटीन नंबर क्वेश्चन कि name the process by which unsaturated oils are converted into saturated fats. Unsaturated oils को अगर हम सेचुरेटेड फैट्स में करेंगे तो किस प्रोसेस से करते हैं, तो हाइड्रोजिनेशन से, ठीक है। हाइड्रोजिनेशन होता है जो किसके प्रेजेंट में, निकेल या निकेल प्रेजेंट या प्लेटिनम के प्रेजेंट में करते हैं, ठीक है। पढ़े हैं आप लोग, जैसे देखिए यहाँ पे इस तरह के रिएक्शन पढ़े हैं, ये आपका हो गया इस तरह का। इससे हम जब करते थे तो हमें मिलता था, देखिए यहाँ डबल बॉन्ड हट, डबल बॉन्ड हट जाएगा और ये आपका मिल जाएगा कौन सा डबल बॉन्ड हटेगा तो सेचुरेटेड फैट्स बन जाएंगे, ठीक है। अनसेचुरेटेड यहाँ पे अनसेचुरेटेड ऑयल्स जो होते हैं, अनसेचुरेटेड अनसेचुरेटेड ऑयल मतलब कि उसमें डबल या ट्रिपल बॉन्ड वाले होते हैं, long chain of carbon hydrocarbon. उसके बाद है नाइनटीन नंबर कि which of the following belongs to the same homologous series. तो सेम होमोलोगस सीरीज में यहाँ देख सकते हैं सी फोर एच एट है, सी फोर एच सिक्स है, सी थ्री एच सिक्स है, सी थ्री है। तो यहाँ देख सकते हैं ये दोनों जो है, ये दोनों carbon है आपके एल्किल ग्रुप से दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि सी थ्री एच सिक्स दिया हुआ है और सी फोर एच एट दिया हुआ है। तो ये दोनों क्या है, एल्किल ग्रुप से बिलोंग कर रहे हैं और होमोलोगस इसलिए है कि इसके दोनों के है ना नेक्स्ट में इन दोनों के मेंबरों के बीच में एक carbon और दो हाइड्रोजन का डिफरेंस दिख रहा है और सेम ही फंक्शनल ग्रुप से है, मतलब एल्किल ग्रुप से ही है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका क्या, ये दोनों लिख देना है, ठीक है, C three A six and C four H eight. Next question बीस number, what is catenation. Catenation simple पढ़े हैं आप, केटिलेशन क्या होता है, तो the property of carbon to link with other carbon for atoms forming a straight chain. Means कह रहा है कि इस केटिलेशन को हम सेल्फ लिंकिंग कहते हैं, मतलब carbon का एक प्रॉपर्टी होता है जो अपने अदर carbon एटम से स्टेक चैन या ब्रांच चैन या रिंग चैन बनाकर कंपाउंड्स का फॉर्मेशन करेगा तो वो आपका प्रॉपर्टी जो होगा carbon का कैटिलेशन कहलाएगा। उसके बाद है twenty one number, why is oxy acetylene flame use for welding purpose. Oxy acetylene का यूज हम लोग करते हैं क्यों? ऑक्सीजन मतलब ऑक्सीजन प्लस एसिटिलीन का हम लोग यूज करते हैं। बेसिकली जब ऑक्सीजन और एसिटिलीन को जब मिक्स करके जब हम इसको बर्न करते हैं तो इससे बर्न करने के बाद यह ना कहता है कि इसके बर्न करने के बाद एक हाई फ्लेम देता है और क्लीन बर्न होता है, मतलब कि क्लीन बर्न देता है, अच्छी तरह से बर्न करती है विदाउट सूटी फ्लेम, विदाउट, स्मोक के, जिसके कारण हमें एक प्रॉपर टेम्परेचर मिल जाता है जो हमें यूज कर होता है वेल्डिंग करने में। तो यही लिखा हुआ है कि combustion of acetylene and with oxygen ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है। एक्सोथर्मिक मतलब हीट ज़्यादा निकलती है। A lot of heat is involve in the reaction which is use to welding. एक लॉट ऑफ हीट निकलता है जिससे मैक्सिमम टेम्परेचर गेन होता है जो वेल्डिंग में यूज होती है। चलिए नेक्स्ट क्या है आपका twenty two number, which alcohol is use in cough syrup and tonics. Cough syrup and tonics में कौन सा अल्कोहल यूज करते हैं? तो ये पढ़ करते हैं इथेनॉल या इथाइल अल्कोहल, ठीक है। उसके बाद है कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन. ये फॉलोइंग रिएक्शन को आपको कंप्लीट करना है तो क्या होगा? देखिए ये कार्बोक्सिलिक एसिड है और इथाइल अल्कोहल है, तो एसिड अल्कोहल जब आप पढ़े हो concentrated H two S O four में रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो बनाएगा, यहाँ से देखिए इसमें से हाइड्रोजन और इसमें से ओ एच ग्रुप हटेगा और बना देगा ए, ठीक है, ए एस्टर का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है, एस्टर का फॉर्मेशन करेगा C H three C W C O और वाटर रिलीज करेगा। वैसे यहाँ से ओ एच हटाना है और इसमें से एच हटाना है और फिर अटैच कर देना है, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। इसको हम इसीलिए concentrated H two S O four को हम डिहाइड्रेटिंग एजेंट कहते हैं। डिहाइड्रेटिंग एजेंट मतलब क्योंकि इसमें वाटर का रिमूवल हो रही है, वाटर रिलीज कर रहा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका twenty three number question complete. Next question है कि vegetable oil contains two double bonds, ठीक है, ये वेजिटेबल्स ऑयल में टू डबल बॉन्ड्स होता है in its molecule. How many moles of the hydrogen gas are required for complete hydrogenation of one mole of oil.
अब vegetables oil contain two double bonds in it, how many moles of the hydrogen gas are required for complete hydrogenation of one mole of oil. जब वन मोल ऑफ ऑयल की जरूरत होती है तो उसमें आपको हाइड्रोजन के टू मोल्स लिए जाते हैं, ठीक है। ये ऑयल हो गया, ठीक है, उसमें आपको हाइड्रोजन का टू मोल्स लेना है, ठीक है, तब जाके आपको क्या हो जाएगा, मतलब कि ये सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन मतलब सेचुरेटेड फैटी एसिड बनेंगे। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। Will methyl burns, simple है, मीथिल को जब जलाएंगे तो क्या होगा, मीथिल को जब जलाएंगे ऑक्सीजन के प्रेजेंट में तो C O two plus water देगा, तो इसका आपका carbon डाइऑक्साइड वाटर सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्या है, ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या है कि write the molecular formula of the third member of the homologous series of carbon compounds with general formula C L H two L plus one O H. ये अल्कोहल ग्रुप का है, तो इसमें क्या लिखना है, थर्ड मेंबर लिखना है। थर्ड मेंबर मतलब थ्री, तो सी थ्री एच के रखेंगे तो कितना, तीन दो छः एक सात हो जाएगा, ओ एच हो जाएगा, ठीक है। इस फार्मूला पर रख के हम निकाल लेंगे, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Which of the following carboxylic acid, carboxylic acid जो होता है वो आपका क्या होता है, R C double O H के फॉर्मेट होता है, लेकिन यहाँ दिया नहीं है, तो इसमें क्या होगा, एक और होता है फिर ओ टू जहाँ लगा हुआ है, देखिए ओ टू किस में है, देखिए इसमें भी ओ टू है, इसमें भी ओ टू है, क्योंकि यहाँ डबल ऑक्सीजन है, तो ये जो होता है कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मूला है, तो C two H four O two और C three H six O two जो है वो आपको क्या हो गया, कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया इसमें से, ठीक है। तो इसका सही आंसर ए और ए देना है। What is a meant by saponification? Saponification simple एक प्रोसेस होती है जिसमें hydrolysis of an ester to produce an alcohol, ठीक है, and carboxylic acid in the presence of an acid और बेस इज कॉल्ड सेपोनिफिकेशन। करें कि hydrolysis of an ester to produce an alcohol और carboxylic acid in the presence of acid और बेस इज कॉल्ड सेपोनिफिकेशन। इस प्रोसेस को सिंपल साबुन बनाने के प्रोसेस को भी हम लोग एक तरह से क्या बोलते हैं, सेपोनिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। तो जो बे-, बेसिकली हम लोग यहाँ पे एसिड या बेस लेते हैं, ठीक है, तो हाइड्रोलाइसिस, एस्टर का हाइड्रोलाइसिस किया जाता है, ठीक है।
ट्वेंटी लाइव नंबर क्वेश्चन क्या है कि give one advantage of detergent over soap. Detergent over soap पे एक डिश, एक आपका एडवांटेज ये है कि डिटर्जेंट जो होता है हार्ड वाटर में भी काम करता है, लेकिन सोप नहीं करता है। Detergent can work with hard water whereas soap can not. Thirty number what is vinegar. Vinegar क्या है? तो फाइव से eight percent solution acidic in water, अगर वाटर में फाइव से एट परसेंट एसिडिक एसिड मिला दीजिएगा तो विनेगर बन जाएगी। Thirty one number question, what is the effect of drinking methanol. पढ़े होंगे कि मेथनॉल का जब हम ड्रिंक करते हैं तो ये क्या होता है, प्रोटोप्लाज्म को कोगुलेट कर देता है। जैसे आप अंडे को उबालते हैं तो कैसे जम जाती है, कोगुलेट हो जाती है, उसी तरह प्रोटो, प्रोटोप्लाज्म को ही कोगुलेट कर देगा, जो कि कभी-कभी डेथ काउज हो जाएगा, उससे आप मर भी सकते हैं। It also affect the optic nerve causing blindness. अगर मर नहीं सकते हैं तो आपको आई साइट डिस्टर्ब हो जाएगी, आई डिस्टर्ब हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया थर्टी टू नंबर जो लास्ट क्वेश्चन है आपका, वो क्या है, an organic compound A of the formula C two H four O eight two. अभी बताइए C two four, C two H four O eight जो होता है कार्बोक्सिलिक एसिड का होता है। Turns blue litmus red and gives brisk effervescence with sodium hydrogen carbonate. Identify the give, identify the give chemical reaction, identity identify by give chemical reaction. तो सिंपल पढ़े आपने, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड ए है ऑफ द फार्मूला जिसका दिया हुआ, तो ये आपका किसका फार्मूला दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, ये जो, जो ये कंपाउंड लिया गया वो लिया गया आपको इथेनोइक एसिड। इथेनोइक एसिड को जब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट से रिएक्शन करते हैं तो देखिए carbon डाइऑक्साइड का गैस निकलता है, यही आपका इफरवेसेंस फॉर्म करता है, ठीक है। इस तरह का बुलबुला, इस तरह का बुलबुला बनाएगा, ठीक है, और बनाएगा सोडियम इथोक्साइड, सोडियम एसीटेट बनाएगा, ठीक है, सॉरी एसीटेट, इथोक्साइड नहीं होगा, सोडियम एसीटेट होगा, carbon डाइऑक्साइड और वाटर का फॉर्मेशन करेगा। तो इस वीडियो में हम लोग thirty two question important very short type का देखें, और सारे क्वेश्चन एक बार सारे इंपॉर्टेंट है, एक बार इसे सारे क्वेश्चन को कर भी लेंगे तो आपका पूरी तरह से इस चैप्टर पे कमांड हो जाएगी, तो आप लॉन्ग क्वेश्चन को भी आसानी से आंसर दे सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करें, और इसी तरह कंटेंट के लिए ज़रूर आप हमें कंटेंट, कंटेंट कमेंट करें, ताकि नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह कंटेंट लाएँ। और प्लीज़ हमारे चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.